Assalamu alaikum dear children. How are you? I hope you all are fine and stay safe at home and enjoy a lot at the Eid. और ईदी भी काफ़ी अच्छी सारी जमा की होगी। Now back to the studies बेटा जी आपने हम हज़रत नूह की कहानी जानवरों से बर्ताव और हमारे हमसाए के क्वेश्चन आंसर्स और जुमले प्रिपेयर करने हैं for the revision for the exam अभी आप उसकी रिवीजन करेंगे बार बार उसको सुनेंगे, उसको याद करेंगे और उसको याद करके अपनी रफ कॉपी पे लिखेंगे। ना ये सबसे पहले आपका लेसन है हमद। नज़म हमद हमद किसे कहते हैं? जिस नज़म में अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाए, उसे हमद कहते हैं। नंबर टू, इस नज़म में अल्लाह की बनाई हुई जिन चीज़ों का ज़िक्र है, उनके नाम लिखिए। इस नज़म में फूल, पेड़, सूरज, चाँद और सितारे का ज़िक्र किया गया है। नंबर थ्री, अल्लाह की बनाई हुई पाँच चीज़ों के नाम लिखिए जिनका हम में ज़िक्र है, जिनका हम में ज़िक्र नहीं है। दरिया, पहाड़, फल, सब्ज़ियाँ और वालदैन का ज़िक्र हम में नहीं है। सवाल नंबर फोर, नज़म हम में से हम आवाज़ अल्फाज लिखिए। हार, बार, खिलाए, उगाए, हरियाली, बाली, तमीज़, चीज़, डरें, करें। नेक्स्ट, हज़रत नूह की कहानी। नंबर वन, हज़रत नूह कौन थे? हज़रत नूह अल्लाह के नबी थे। हज़रत नूह और तमाम नबी लोगों को क्या क्या समझाते थे? तमाम नबी नबी लोगों को अच्छे काम करने और बुरे कामों से रुकने का कहते थे। नंबर थ्री, अल्लाह ताला ने लोगों को नाफरमानी की क्या सज़ा दी? अल्लाह ताला ने सब नाफरमान लोगों पर लोग पानी में सॉरी, सब नाफरमान लोग पानी में डूब गए। यानी अल्लाह ताला ने नाफरमान लोगों को क्या सज़ा दी? उन्होंने, अल्लाह ने ये सज़ा दी कि सब नाफरमान लोग पानी में डूब गए। नंबर फोर, नाफरमान लोग हज़रत नूह का मजाक क्यों उड़ा रहे थे? हज़रत नूह का मजाक कश्ती बनाने की वजह से उड़ा रहे थे क्योंकि वहाँ दरिया या समंदर नहीं था। नंबर फाइव, हज़रत नूह ने कश्ती में क्या क्या रखा? हज़रत नूह ने कश्ती में जानवरों का एक एक जोड़ा और खाने पीने का सामान रखा। कश्ती में पहाड़ कश्ती जिस पहाड़ पर रुकी उसका क्या नाम था? कश्ती जिस पहाड़ पर रुकी उसका नाम जोदी था। नेक्स्ट चैप्टर, जानवरों से बर्ताव। हज़रत नूह सॉरी, सवाल नंबर वन, हजूर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन लोगों के साथ तशरीफ़ फरमा थे? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ तशरीफ़ फरमा थे। नंबर टू, सहाबा ने क्या सवाल किया? सहाबा ने सवाल किया कि क्या जानवरों के साथ अच्छा सलूक करने पर भी हमें सवाब मिलेगा? नंबर थ्री, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छा सलूक करने के लिए किन जानवरों की मिसाल देकर ज़िक्र किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छा सलूक करने के लिए बिल्ली और ऊँटनी का ज़िक्र किया। सवाल नंबर फोर, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को क्या नसीहत की? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को नसीहत की कि जानवरों के साथ अच्छा सलूक करें और इनसे डरें।
नेक्स्ट लास्ट चैप्टर हमारे हमसाए। सवाल नंबर वन बर आज़म किसे कहते हैं? खुश्की के बहुत बड़े टुकड़े को बर आज़म कहते हैं। नंबर टू, भारत के दारुल हुकूमत का नाम लिखिए। भारत के दारुल हुकूमत का नाम नई दिल्ली है। नंबर थ्री, चीनी बच्चों की ख़ास बात क्या है? नम, जवाब, चीनी बच्चे सेहतमंद और अपने वालदैन की वालदैन की तरह मेहनती होते हैं, यानी बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं। नंबर फोर, अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत का नाम लिखिए। दारुल हुकूमत मीन उनका कैपिटल। अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत का नाम काबुल है। सवाल नंबर पाँच, ये मजमून किसकी ज़ुबानी लिखा गया है? ये मजमून पाकिस्तान की ज़ुबानी लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाकिस्तानी बच्चे कैसे होते हैं? दो खूबियाँ लिखिए। पाकिस्तानी बच्चे ज़हीन और मेहनती होते हैं, दिल लगा कर पढ़ते हैं, खेल कूद में भी दिलचस्पी रखते हैं। बेटा जी, ये तो सारे आपके क्वेश्चन आंसर्स हैं और अब हम इसके जुमले करेंगे। जुमले, हम नज़म हमद के शायर सलीम फ़ारूकी हैं। पालनहार अल्लाह हमारा पालनहार, जलवे हर चीज़ में अल्लाह के जलवे नज़र आते हैं। भेद किसी का भेद मत खोलो, यानी किसी का राज नहीं खोलना चाहिए। तमीज़ इल्म अच्छे और बुरे में तमीज़ सिखाती है। नेक्स्ट, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी। सज़ा, अली को झूठ की सज़ा मिल गई। जंगल शेर जंगल का बादशाह है। मजाक किसी का मजाक उड़ाना बुरी बात है। कश्ती कश्ती पानी में चलती है। बारिश आज सुबह से बारिश हो रही है। पहाड़ मरी में पहाड़ बहुत, मरी में बहुत पहाड़ हैं, या आप ये भी कह सकते हैं कि जोधा पहाड़ी जो थी, कश्ती जिस पहाड़ पर रुकी उसका नाम जोधी था। नेक्स्ट, हमारे हमसाए। मेहनती इल्म बड़ी में अली बहुत, सॉरी नंबर वन, मेहनती अली बहुत मेहनती है। आप अपना नाम भी लिख सकते हैं, अपने फ्रेंड्स का और अपने फैमिली मेम्बर्स का भी कर सकते हैं। सेंटेंसेस में कुछ ना कुछ आप यूज़ कर सकते हैं। सेहत हिना बहुत सेहतमंद है। खेल सारा को खेल में दिलचस्पी है। खूबसूरत हमारा वतन बहुत खूबसूरत है। ज़रख़ेज़ हमारे वतन की ज़मीन बहुत ज़रख़ेज़ है। बेटा ये सारे आपके क्वेश्चन आंसर्स और जुमले हो गए। In case of any difficulty आप प्लीज़ मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much and good luck.